आज मैं सबसे पहले चटनी बनाने जा रही हूँ, तो उसके लिए ये है हरी धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, अंगूर। अंगूर की चटनी बनने जा रही है विथ धनिया की पत्ती, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग, थोड़ी सी पानी। तो इसको हम फट से पीस करके आते हैं। तो लीजिए, बन गई बहुत ही स्वादिष्ट चटकेदार चटनी। अब यह है पत्ता गोभी, इसको हमें बारीक बारीक कटिंग करनी है। नमस्ते my dear family, मैं स्मिता स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। ये है पत्ता गोभी, इसको हम अच्छी तरह से धो लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं। जो ऊपर का एक्स्ट्रा जो ख़राब वाला पत्ता होता है उसको निकाल लिए हैं। अब इसको हमें बहुत ही बारीक बारीक जितना हो सके उतनी बारीक बारीक कटिंग करनी है। मैं बना रही हूँ बहुत ही unique super simple tasty recipe. उम्मीद करती हूँ आप सभी को ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरी ये रेसिपी आप सभी को पसंद आती है तो रिक्वेस्ट करती हूँ मेरी मेरी वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की, आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको फटाफट से मिल सके और आप मेरी रेसिपी को ट्राई करके अपनी लाइफ में इंजॉय कर सकें। तो लीजिए, जितना मुझे आवश्यकता है उतना पत्ता गोभी मैंने, उतना कैबेज बारीक बारीक कटिंग कर ली है और बचा है तो उसका कुछ बाद में बनाएंगे, जब बनाएंगे तो दिखाएंगे। ये बहुत ही बारीक कटिंग करनी है और है भी बहुत सॉफ्ट। अब इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। साथ में ये है प्याज, जो कि छिला हुआ, धुला हुआ, बारीक बारीक कटा हुआ है। हरी धनिया के पत्ती, ये भी बारीक कटिंग है और सारी सब्जियां धुली हुई हैं। ये है हरी मिर्च, यह है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें इसको हम कूटे हैं, पीसे नहीं हैं, दरदरा सा कूट लिए हैं। इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। ये है गरम मसाला, हाफ टी स्पून गरम मसाला लेंगे। थोड़ी सी हल्दी वन फोर्थ टी स्पून। ये है टेस्ट अकॉर्डिंग नमक।
थोड़ी सी जीरा हाफ टी स्पून। ये है एक बॉयल आलू। तो बॉयल आलू को और कैबेज की, आलू और कैबेज की क्वांटिटी अपने अनुसार लेना है। हमारा कटिंग करके एक कप बड़ी कटोरी से कैबेज था तो हम एक आलू लिए हैं। अगर कैबेज आप लोगों का ज़्यादा होगा तो आलू की मात्रा भी बढ़ा लीजिएगा, ज़्यादा होगा तो दो आलू कर लीजिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा आलू नहीं मिक्स करनी है, पर हाँ बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए। एक कटोरी पर एक आलू, मीडियम साइज़ की आलू रखनी है। ये है ब्रेड क्रम्ब, जो हमने इसके पहले ब्रेड का कबाब बनाया था तो उसमें बच गई थी ना, एक, एक कप हम उस दिन यूज किए थे और एक कप बच गई थी। तो आज यहाँ पर हम फिर से उस दिन हम बनाए थे फूल गोभी की मिक्स करके मिक्स वेज कबाब बनाए थे। आज मैं बना रही हूँ कैबेज का विथ ब्रेड क्रम्ब के साथ कबाब। तो इसको अच्छी तरह से मैश कर लेना है ताकि इसमें जो ब्रेड क्रम्ब है वो कैबेज के जो पानी है ना उन सबसे ये पकड़ बना लेगा। इसमें पानी मिक्स बिल्कुल नहीं करना है। अब इसको अपने पसंद का आकार में दे करके हमें रोल, गोल, कटलेट के आकार में जो भी पसंद हो उस हिसाब से इसकी हमें पेड़े बना लेने हैं, टिक्कियाँ बना लेनी है। तो हम इस तरह से बना लेते हैं, आप लोग अपने पसंद के अनुसार से बना सकते हैं। अब हम फिर से एक दूसरा बाउल लेंगे, इसमें लेंगे दो बड़े चम्मच मैदा, थोड़ी सी टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, टेस्ट अकॉर्डिंग नहीं, बहुत हल्का नमक मिक्स करना है क्योंकि हमने बैटर में भी नमक मिक्स कर रखा है। अब इसको थोड़ी थोड़ी पानी, थोड़ी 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 पानी ऐड करके एक घोल बना लेंगे। तो लीजिए मैदा का घोल भी हम तैयार कर लिए और ये सारे टिकिया, सारे कटलेट, सारे पेड़े को हम इस तरह से बना करके रख लिए हैं। अब गैस ऑन करेंगे, इस पर रख देंगे पैन और इसमें ले लेंगे हम रिफाइंड ऑयल फ्राई करने के लिए। और जब हीट हीट रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाएगा खूब हाई फ्लेम पे, तब इसमें हम फटाफट से मैदे में डिप करेंगे जो कटलेट, जो टिकिया बना के, पेड़े बना के हमने रखा है उसको इसमें डिप करेंगे और फ्राई पैन में डाल देंगे फ्राई होने के लिए इस तरह से।
ये बहुत ही स्वादिष्ट, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट स्नैक्स नाश्ता बनकर के तैयार होगा। इसको ऐसे भी खा सकते हैं और किसी डिश के भी साथ खा सकते हैं, डिनर पे, लंच पे, ब्रेकफास्ट में, टिफ़िन में ले जा सकते हैं, कहीं पर भी इसे बहुत ही स्वादिष्ट, भरपूर भूख मिटाने के लिए, जैसे होता है ना कि भूख लगी है हल्की फुल्की, तो ये हल्की फुल्की नहीं, अच्छा खासा पेट भर जाएगा। और बनाने में तो बहुत ही आसान है, सिंपल है, इजी है और नुकसान भी नहीं करेगा। इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो। तो इसको हम फटाफट से batch by batch, back to back fry कर लेंगे। और तो ये हमने सारा फ्राई कर लिया है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये है चटनी, तो अब खा कर के बताते हैं कैसा बना। मिलती आप लोग इसे एंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए be safe, be alert, thank you. देखिए कितना खूबसूरत, बहुत ही स्वादिष्ट है सच में। इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत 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 स्वादिष्ट है।